26 जून 1960 की बात है। मैनपुरी के करहल के जैन इंटर कॉलेज में कवि सम्मेलन का आयोजन हो रहा था और उसके बाद एक कवि जिनका नाम दामोदर स्वरूप विद्रोही था, वो वहां पर मौजूद थे। वो मंच पर चढ़ते हैं और उसके बाद दिल्ली की गद्दी सावधान नामक एक कविता पढ़ने लगते हैं। जैसे ही कवि साहब ने दिल्ली की गद्दी सावधान नामक कविता पढ़नी शुरू की, वैसे ही एक इंस्पेक्टर मंच पर चढ़ जाता है। मंच पर चढ़ने के बाद वो इंस्पेक्टर उस कवि को कहता है कि तुम ये कविता नहीं पढ़ सकते हो क्योंकि ये कविता सरकार के खिलाफ है। और उसके बाद कवि से माइक इंस्पेक्टर साहब छीन लेते हैं। ये सब मैनपुरी के करहल के जैन इंटर कॉलेज में हो रहा था। और ये सब होने के बाद वहां पर 21 साल का लड़का जो ऑडियंस में बैठा हुआ था वो खड़ा होता है, वहां जाता है और उसके बाद 10 सेकंड के भीतर इंस्पेक्टर साहब को उठाकर पटक देता है। वो 21 साल का लड़का कोई और नहीं बल्कि मैनपुरी के वो मुलायम सिंह यादव थे, जो मुलायम सिंह यादव आज इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। बयासी साल की उम्र में मुलायम सिंह यादव ने अंतिम सांस ली, लेकिन मुलायम सिंह यादव के लिए कहा जाता है कि जिसका जलवा कायम है उसका नाम मुलायम है। वो मुलायम सिंह यादव के बारे में आप एक बार सोच कर देखिए कि 1960 में जब मुलायम सिंह यादव महज 21 साल की उम्र में थे और उस वक्त मैनपुरी के जब इंटर कॉलेज में कवि सम्मेलन का आयोजन हुआ था, वहां पर विद्रोही साहब मंच पर चढ़कर दिल्ली की गद्दी सावधान नाम की कविता पढ़ने जा रहे थे, लेकिन इंस्पेक्टर को यह बात खटक गई। सरकार के खिलाफ बोले जाने पर उस इंस्पेक्टर ने विरोध किया, लेकिन मुलायम सिंह में इतनी ताकत थी कि वो आदमी 21 साल के उम्र के होने के बावजूद जाता है मंच पर और इंस्पेक्टर साहब को उठाकर पटक देता है। वो वही मुलायम सिंह यादव हैं जिन्होंने काशीराम के साथ मिलकर भारत की राजनीति को एक नया मोड़ दिया। ये वही मुलायम सिंह यादव हैं जो तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे और उन्होंने ये बता दिया कि अगर आप सही तरीके से राजनीति करेंगे तो आपको वोट भी मिलेगा, आप सत्ता में आएंगे भी और आपका कोई भी बाल नहीं बांका कर पाएगा। गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में सुबह आठ बजे मुलायम सिंह यादव की मृत्यु हो गई, लेकिन मुलायम सिंह यादव की ऐसी लाखों कहानियां हैं जो उनके कार्यकर्ताओं की जुबान पर है। मसलन एक कहानी और आपको हम सुनाते हैं। साल उन्नीस सौ चौरासी की बात है। साल उन्नीस सौ चौरासी में रविवार का दिन था। मुलायम सिंह यादव इटावा और मैनपुरी के रैली में थे। वो रैली करने के बाद अपने एक दोस्त से मिलने जाते हैं। दोस्त से मिलकर जैसे वो निकलते हैं, उनकी गाड़ी पर लगातार ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू होती है और गोली मारने वाले छोटे लाल और नेत्रपाल, ये लोग मुलायम सिंह यादव के बेहद करीबी थे। छोटे लाल और नेत्रपाल उन्नीस सौ चौरासी में लगातार नौ राउंड गोली चलाते हैं मुलायम सिंह यादव की गाड़ी पर और उन लोगों को पता था कि मुलायम सिंह यादव किस ओर बैठते हैं, लेकिन मुलायम सिंह यादव तो मुलायम सिंह यादव हैं। उन्होंने एक प्लान बनाया। मुलायम सिंह यादव ने अपने समर्थकों को धीरे से कहा कि तुम लोग चिल्लाओ कि नेताजी मर गए, नेताजी को गोली लग गई। और उन्नीस सौ को रविवार को उनके सारे समर्थकों ने इस बात का हल्ला किया कि मुलायम सिंह यादव को गोली लग गई, उनकी मृत्यु हो गई। और उसके बाद जब ये छोटे लाल ने सुना तो उसको सच में लगा कि मुलायम सिंह यादव अब इस दुनिया में नहीं रहे। वो लोग भागने लगे, पुलिस से लगातार, उधर पुलिस वाले भी लगातार गोलीबारी कर रहे थे। छोटे लाल को गोली लगी, वो वहीं पर मर गया। नेत्रपाल वहीं पर घायल होकर गिर गया और मुलायम सिंह यादव अपने लोगों के साथ सुरक्षित वहां से किसी अगले पुलिस स्टेशन जो पांच किलोमीटर की दूरी पर था वहां चले गए और वो वहां आराम करने लगे। ये उस मुलायम सिंह यादव की कहानी है जिस मुलायम सिंह यादव ने यूपी की राजनीति को पूरे तरीके से बदल दिया। वो मुलायम सिंह यादव जिन्होंने अपने बेटे को स्टेब्लिश किया और वो मुलायम सिंह यादव जिसका बेटा इतना संघर्षशील था कि जब अखिलेश यादव पढ़ाई कर रहे थे तो कई बार उनको स्टेशन पर अपने सामान को स्वयं उठाते हुए देखा जाता था, जबकि उस वक्त उनके पिता सूबे के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। मुलायम सिंह यादव के चले जाने के बाद भारत भर के तमाम नेताओं की ओर से श्रद्धांजलि उनको अर्पित की जा रही है। Janta Junction भी मुलायम सिंह यादव को अच्छे उनके अच्छे किए गए कामों के लिए याद करता है और इस बात का श्रद्धा सुमन अर्पित करता है कि जिस तरीके से उन्होंने भारत की राजनीति के लिए काम किया है, जिस तरीके से रक्षा मंत्री रहते हुए उन्होंने भारत के विकास के लिए नई नई चीजों को जोड़ा है, वो वाकई में बहुत शानदार है। बाकी मुलायम सिंह यादव को आप कैसे याद करते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।